देखिए, एजेंडा तो डेफिनेटली यही होगा कि विकास होगा। चूंकि विकास नहीं हुआ, जो विकास हुआ उससे आप वाकिफ हैं कि कैसा विकास हुआ। शहर में एक सार्वजनिक शौचालय नहीं है, नगर परिषद बनवा पाया है, वो एक बड़ी समस्या है। साफ सफाई बहुत बड़ी समस्या है। कचरा निस्तारण, कचरा उठाव हो रहा है लेकिन कचरा निस्तारण जिसको वेस्ट डिस्पोजल होंगी, जो सरकार का पैसा है, जो हमारे जनता का पैसा है, जो टैक्स पेयर का पैसा है, उसका सदुपयोग होगा, दुरुपयोग नहीं होगा किसी भी हालत में।
ये चीज़ें बंद कहते हैं। पिछले दिनों में कर क्या रहे
टैक्स तो
क्या एक सार्वजनिक शौचालय नगर परिषद नहीं बनवा सकता है शहर में? सड़कों को ठीक नहीं करा सकता है? क्या एक बेहतर किस्म का नाला नहीं बन सकता है?
सिंबल अलॉट हो गया। हमारे साथ parwaiz alam जी हैं जिनको चुनाव चिन्ह मिला है प्रेशर कुकर, और अभी हमारे साथ हैं। हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि चुनाव में आज ये घोषणा पत्र जारी किए हैं और कैसा रिस्पांस मिल रहा है इनको, कैसा रिस्पांस मिल रहा है,
देखिए, अभी तक जो मेरा रिस्पॉन्स है, मैं जहां भी गया बिना किसी भेदभाव, सांप्रदायिक, धर्म, जाति के, मुझे बहुत ही अद्भुत, मतलब आप कह रहे हैं कि हमको समर्थन मिल रहा है। मैं खुद इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था जितना लोग आ, मेरी बातों को संजीदगी से ले रहे हैं, मेरी उनसे विचार विमर्श हो रहा है, वो मेरी बातों को सराह रहे हैं, मेरे आइडियाज़ को, मेरा जो विजन है उसको लेकर के लोगों को का पेश मेरा बहुत एक अच्छा इंप्रेशन गया है। और मुझे लगता है कि मैं जो संदेश देना चाह रहा था लोगों को वो मैं पहुंचा पाया हूं, क्योंकि मैं बहुत ही एक स्पष्ट विजन, जिसको कहते हैं क्लियर विजन, उसके साथ चुनाव मैदान में आया हूं।
क्या एजेंडा क्या है आपका?
देखिए, एजेंडा तो डेफिनेटली यही होगा कि विकास होगा। चूंकि विकास नहीं हुआ, जो विकास हुआ उससे आप वाकिफ हैं कि कैसा विकास हुआ है। नाले की ले लीजिए समस्या, आप, आप ले लीजिए समस्या सड़कों की ले लीजिए, आप, आप आवास योजना की समस्या ले लीजिए, आप, आप जो हॉस्पिटल के मार्केट्स बने हुए हॉस्पिटल परिसर में उसका क्या हुआ वो आप देख लीजिए। शहर में एक सार्वजनिक शौचालय नहीं है, नगर परिषद बनवा पाया है, वो एक बड़ी समस्या है। साफ सफाई बहुत बड़ी समस्या है। कचरा निस्तारण, कचरा उठाव हो रहा है लेकिन कचरा निस्तारण जिसको वेस्ट डिस्पोजल कहते हैं, वेस्ट मैनेजमेंट है, वो नहीं है। आज तक वेस्ट मैनेजमेंट में काम ही नहीं हो पाया है।
कैसा रिस्पांस मिल रहा है आपको क्षेत्र में?
क्षेत्र में अब तक बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और मुझे लगता है कि यही रिस्पांस आखिर समय तक रहेगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि लोग जाति, धर्म, मजहब, ऊंच नीच से ऊपर उठकर मुझे एक रिस्पांस दे रहे हैं और मुझे बहुत संजीदगी से ले रहे हैं लोग।
आप पत्रकार भी रहे हुए हैं, सारा दाव पेच मालूम है चुनाव का आपको।
जी बिल्कुल। दाव पेच नहीं, चुनाव का जो एक अपना एक तौर तरीका है चुनाव लड़ने का, वो मुझे मालूम है चुनाव कैसे लड़ा जाता है। चुनाव मैं लड़ रहा हूँ और मैं बहुत एक ईमानदार राजनीति करना चाह रहा हूँ। मैं एक बहुत ही ईमानदार राजनीति की पहल मैंने की है और मैं आखिर तक इसको बरकरार रखने की कोशिश करूँगा कि एक ईमानदार राजनीति।
नगर परिषद में करप्शन का मुद्दा काफ़ी दिनों से उठता आया है, आज भी है।
आप कुछ ऐसे प्रश्न, करप्शन का मुद्दा बताइए जिस पे कि मैं बात करूं। आप चूंकि आप मीडिया कर्मी हैं, आपको हाँ
जैसे आवास, आवास, आवास योजना है और भी कई है, आवास योजना है, विकास काम में जो है पीसी लगता है, फिफ्टी परसेंट पीसी का बात आता है, लोग कहते हैं इस तरह के।
लोग कहते हैं इस तरह से। और क्षेत्र के भ्रमण के दौरान भी कुछ ऐसी बातें मुझे सुनने को मिली, ये मैं बिल्कुल दावे के साथ कहता हूँ, ये चीज़ें बंद होंगी। जो सरकार का पैसा है, जो हमारे जनता का पैसा, जो टैक्स पेयर का पैसा है, उसका सदुपयोग होगा, दुरुपयोग नहीं होगा किसी भी हालत में।
टैक्स तो लोग नगर परिषद को दे रहे हैं, लेकिन सुविधा नहीं मिल पा रहा। आज देख लीजिए बस स्टैंड,
इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ, इसीलिए तो मैं चुनाव लड़ रहा हूँ कि ये लोग कर क्या रहे थे। मेरा सवाल उन्हीं से है जो इसके पहले अध्यक्ष रहे हैं, उपाध्यक्ष रहे हैं। मेरा उनसे सवाल है कि वो इतने दिनों में कर क्या रहे थे। क्या एक सार्वजनिक शौचालय नगर परिषद नहीं बनवा सकता है शहर में? सड़कों को ठीक नहीं करा सकता है? क्या एक बेहतर किस्म का नाला नहीं बन सकता है? नाले का पानी सड़क पे आ रहा है, घरों में जा रहा है। अरे घर का पानी, बरसात का पानी नाले में जाना चाहिए। आप हल्की सी बारिश होती है, आप चले जाइए हटिया रोड, आप चल नहीं पाएंगे वहां। इतने दिन में अगर ये नहीं हो पाया तो फिर कब होगा ये? फिर विकास के कैसे दावे हैं लोगों के?
आप जो बस, आप कभी बस स्टैंड गए, बस से सफर के, क्या लगता है बस स्टैंड में क्या स्थिति है Araria बस स्टैंड में क्या स्थिति है,
हाँ बिल्कुल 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 सफर बस से, बस से ही सफर करते रहे हैं कि बहुत खराब, बहुत ही खराब स्थिति है, क्योंकि वहां कोई अस्थायी बस स्टैंड है ही नहीं, तो लोग सड़क किनारे बस लगती है, जाम होता है, वहीं उतरते हैं वहीं चढ़ते हैं। कोई अस्थायी बस स्टैंड जो होना चाहिए वो तो है ही नहीं, इसकी तरफ कोई पहल ही नहीं कर रहा है।
क्या लग रहा है इसका कितना फायदा मिलेगा? आप जो इतने दिनों तक पत्रकारिता किए हैं, सवाल जवाब सवाल उठाते रहे लोगों का, इसका कितना
अब लोग मुझसे सवाल कर रहे हैं, ये बिल्कुल सही है। पत्रकारिता का मुझे एक फायदा ये हुआ कि मैंने एक नागरिक की हैसियत से भी, एक पत्रकार की हैसियत से भी समस्याओं को देखा, समस्याओं को समझा, समस्याओं के जड़ तक गए और उसके निदान के बारे में सोचा। और मैंने सिर्फ ये नहीं किया, अभी अपने जनसंपर्क के दौरान जो पिछले चार पांच महीने से लोगों से मशवरा कर रहा था चुनाव को लेकर के, उनसे भी मैंने पूछा कि आपको नगर परिषद की क्या समस्या है, नगर परिषद से क्या चीज़ें आपको एक्सपेक्ट कर रहे हैं। उसके बाद मैंने खाका बनाया कि वाकई ये मूलभूत समस्या है नगर परिषद की। अगर बताइए कि एक आदमी को आवास योजना पाँच साल पहले में, पाँच साल पहले आवंटित होता है और अब भी उसको दूसरा और तीसरा किस्त नहीं मिलता है, तो इससे बड़ी विडंबना क्या होगी? जब चुनाव आता है तो धड़ाधड़ मिलता है, कोई अस्सी पास करा रहा है, कोई सौ पास करा रहा है। तो यही ये चेयरमैन क्या कर रहे हैं? मैं कह रहा हूं जो चेयरमैन थे वो क्या कर रहे थे, वो इन चीजों को क्यों नहीं देख रहे थे? अगर किसी वार्ड में किसी किस्म का प्रॉब्लम हो रहा था तो मैं तो सीधे चेयरमैन से, जो पहले रहे हैं चेयरमैन, पार्षद, उप मुख्य पार्षद रहे हैं, वो क्या कर रहे थे, वो जवाब दें जनता को।
कि ऐसा क्यों हो रहा है।
आज भी कई ऐसे वार्ड हैं जिसमें कि लोगों को नगर का टैक्स लग रहा है लेकिन सुविधा नगर का नहीं है, न जाने का।
मैं आपको नाम बता सकता हूँ, आप वार्ड नंबर 29 का मट-, मरिया टोला चले जाइए, आप वार्ड नंबर 1-2 में घटियारी और रहिकपुर चले जाइए, आप रजोखर चले जाइए, आप गिदरिया चले जाइए। आपको कोई सफाई कर्मी है क्या? महीने में कभी त्योहार, पर्व त्यौहार में कोई सफाई कर्मी जाता है, सड़कों की सफाई होती है। तो भाई सफाई कर्मी है 29 वार्ड के लिए होना चाहिए ना, सिलेक्टेड वार्ड में क्यों होगा? हमारे ही वार्ड में क्यों होगा, अन्य वार्डों में क्यों नहीं होगा? ये तो सब में होना चाहिए। कचरा उठाओ क्या सब जगह है? हर जगह डस्टबिन है क्या? आप जाके देखिए रहीकपुर में डस्टबिन है क्या? तो कहीं कोई
अच्छा, आपको किस उम्मीदवार से चुनौती मिल रहा है और क्या लग रहा है?
चुनौती अपने आप से, मुझे, मुझे किसी, मुझे किसी से चुनौती नहीं।
आप किसको
मैं
क्या लगता है जीत के प्रति आप कितने आश्वस्त?
जीत के प्रति मैं, अ, बिल्कुल आश्वस्त हूं। जिस तरह से जनता का आशीर्वाद मुझे मिल रहा है, अब तक मिला है, और हम उम्मीद करते हैं कि आगे भी मिलता रहेगा, और वो आशीर्वाद वोट में भी बदलेगा, वो दुआएं वोट में भी बदलेंगी। तो इसलिए मैं अपने जीत के प्रति आश्वस्त हूं।
क्या जरूरत पड़ गई आपको चुनाव लड़ने के लिए? आपके घर में आईएएस, आईआरएस, डॉक्टर सभी लोग हैं, आप तो आराम से रह सकते हैं, खा सकते हैं।
इसीलिए चुनाव लड़ने की जरूरत है, क्योंकि मुझे और किसी चीज की जरूरत नहीं है। मैं एक लगाओ दस पाव वाले इस, इसका हिस्सा नहीं है। यही वजह है मेरे चुनाव लड़ने की कि मैं, मुझे और किसी चीज की जरूरत नहीं है। दो वक्त की दाल रोटी का इंतजाम है, माँ बाप का बनाया हुआ घर है, खेती के 10-12 बीघा जमीन है, तो मुझे इसीलिए चुनाव लड़ने की जरूरत है। मुझे ये चीजें नहीं चाहिए। मुझे कोई पटना में मकान नहीं खरीदना है। यहाँ अध्यक्ष बन करके घपला घोटाला करके मुझे पटना, दिल्ली, कलकत्ता में मकान नहीं खरीदना है। मेरे पास ये चीजें हैं। मैं पहले भी एक सामाजिक कार्य करता रहा हूं, कल भी रहूंगा। अगर मैं चेयरमैन पद जीतता हूं तो मैं कल भी सामाजिक कार्य करता रहूंगा, इसी जमीन से जुड़ा रहूंगा, इसी समाज से जुड़ा रहूंगा। ऐसा नहीं है कि मैं कुर्ता पैजामा बंडी में और अपने गाड़ी से पैर नहीं नीचे उतारूंगा। अगर मुझे जरूरत पड़ेगी तो मैं स्कूटी से चलूंगा, जरूरत पड़ेगी तो मैं रिक्शा से चलूंगा। भाई नगर, पूरा नगर हमारा है, एक हमारा समाज, एक परिवार है नगर हमारा। ये नगर परिषद हमारा एक परिवार होगा। परिवार का हर व्यक्ति उस हमारे परिवार का सदस्य होगा, किसी जाति धर्म समुदाय का हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
पहली बार ये चुनाव हो रहा है डायरेक्ट चेयरमैन का, वीसी का, तो इसमें आपको और भी लोग हैं, सभी लोग घूम रहे हैं, प्रचार प्रसार कर रहे हैं, तो क्षेत्र की जनता किस तरह देखती है इस चुनाव को?
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ देखिए, क्षेत्र की जनता इस बात से बहुत खुश है जो मुझे अब तक अनुभव हुआ है। हर आदमी कहता है नहीं ये तो बहुत अच्छा हुआ कि हमको चुनने का मौका मिला है। जब जनता ये कहती है कि मुझे चुनने का मौका मिला है तो मुझे पूरा उम्मीद है, मैं पूरी तरह आश्वस्त हूं कि जनता एक बेहतर उम्मीदवार को चुनेगी।
क्या होगा अब जो पहले वार्ड कमिश्नर खरीद कर लोग बनाते थे, बनते थे, अब क्या होगा वार्ड कमिश्नर का?
अब उसमें मैं क्या टीका टिप्पणी कर सकता हूँ कि क्या होता था अंदर में। लोग, हाँ ये मुझे मालूम है कि लोग वार्ड कमिश्नर ही चुनते थे। आप मीडिया कर्मी हैं, आप लोगों को पता होगा तक कैसे चुना जाता।
आप भी रहे हुए मीडिया कर्मी, इसीलिए ये सवाल आपसे।
हाँ, तो ये सवाल सबको पता है, इसका जवाब भी सबको पता है कि कैसे चुना जाता था। मैं किसी व्यक्ति विशेष पे टीका टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। मैं अपना चुनाव लड़ रहा हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। मैंने अपना मैनिफेस्टो जारी किया है, उसमें हमारे सारे, मैंने सारे पॉइंट्स लिखे हैं कि मेरी प्राथमिकताएं क्या होंगी, वो सब कुछ हैं और जनता के सामने वो सारी चीज़ें हैं।